Hello dear students, welcome back to the channel FAISAL SIRS ACADEMY. इस वीडियो में हम बात करेंगे स्कॉलरशिप के हवाले से, जो नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल के हवाले से एक इंपॉर्टेंट अपडेट है, इन्फॉर्मेशन है काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने NSP के लिए अप्लाई किया है। तो यहाँ पर एक इशू सबको देखने को मिलेगा, कुछ स्टूडेंट्स को मैसेज आई हैं कि आपका बायोमेट्रिक्स इनकम्प्लीट है, या कुछ स्टूडेंट्स का scholarship institute level district nodal officer ने वेरीफाई किया था। अब जब वो स्टेटस चेक कर रहे थे कर रहे थे तो वहाँ से उनको फिर से दिखा रहा है कि आपका एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्टेड है, आपका एप्लीकेशन फॉर्म फिर से इंस्टीट्यूट लेवल पे वेरीफाई करवाना है, डिस्ट्रिक्ट नोडल ऑफिसर से फिर से वेरीफाई करवाना है। तो इस सब के लिए आपको क्या करना है इस वीडियो में हम पूरी तरह जान लेंगे। Before we are going to start this video, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए ताकि ये इन्फॉर्मेशन हर एक स्टूडेंट तक पहुंच पाएगी। और नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक है, ज्वाइन कीजिए ताकि जो कोई भी अपडेट हो स्कॉलरशिप के हवाले से, job related information, educational purpose, तो सबसे पहले हम आपको व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर करते हैं। तो बात करते हैं हम यहाँ पर काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को यहाँ पर मैसेज आ रही है कि आपको बायोमेट्रिक्स करवाना है। तो ये बायोमेट्रिक्स होता क्या है, इसके लिए आपको क्या करना है, क्या ये आप फ़ोन पे कर सकते हो या इसके लिए आपको कौन सी प्रोसेस करनी है। तो सबसे पहले मैं आपको कहूँगा कि बायोमेट्रिक्स के लिए ये बात है कि आपको जो है बायोमेट्रिक्स फ़ोन पे आप ऑनलाइन खुद नहीं कर सकते हो। इसके लिए आपको concerned college, concerned university, concerned higher secondary, concerned high school जहाँ पर आप पढ़ रहे हो तो वहाँ पर आपको ऑफिस के साथ कंटैक्ट करना है और वहाँ से आपने जो है बायोमेट्रिक्स करवाना है। तो बायोमेट्रिक्स आपको ज़रूरी करवाना है। अगर आप बायोमेट्रिक्स नहीं करवा रहे हो तो आपकी स्कॉलरशिप जो है वो कैंसिल होगी, आपको स्कॉलरशिप नहीं मिलेगी। इससे पहले कि आपकी स्कॉलरशिप कैंसिल हो जाए, आप जो है अपने कॉलेज से कंटैक्ट कीजिए, यूनिवर्सिटी में पढ़ते हो तो यूनिवर्सिटी से कंटैक्ट कीजिए, या हायर सेकेंडरीज हाई स्कूल्स में पढ़ते हो तो उनसे कंटैक्ट कीजिए और अपना बायोमेट्रिक्स आप जो है अपडेट करवा दीजिए। तो उसके लिए आपको बायोमेट्रिक्स अपडेट करने के लिए आपको NSP की जो आईडी होती है वो साथ में लेनी है और आधार कार्ड लेना है साथ में। तो आपको वहाँ पर एक जो है सीएससी वाला होगा, सीएससी वाले बाहर भी होते लेकिन उनको अथॉरिटी नहीं है, या आपको कंसर्नड कॉलेज में जाना है, कंसर्नड हायर सेकेंडरी में जहाँ पर आप पढ़ रहे हो, जहाँ से आपने NSP भरी है तो वहाँ से आपको एक ऑफिसर बैठा होगा जो आपकी जो ये बायोमेट्रिक्स करेंगे। तो आपको उसके लिए कॉलेज जाना है, बाहर कोई कंप्यूटर वाला कोई ऑनलाइन आपको ये नहीं करके देगा। Thank you and thank you very much.